इस बजट के माध्यम से मध्यमवर्ग और आयकर देने वाले लोगों को विशेश छूट दी जाने की पूरी संभावना है ताकि हम 5 ट्रिलियन एकॉनमी का जो लक्षम में 2024 तक पूरा करना है उसे पूरा कर सकें इस बार के बजट में ग्यान यानि गरीब, युवा, अन्यदाता और नारी के लिए सरकार कुछ बड़े ऐलान कर सकती है प्यम मोदी ने इन चार वर्गों को ही देश की अकेली जातिया करा दिया है ऐसे में संभव है कि सरकार इन्हें राहत देने से जुड़े कई ऐलान इस बजट में कर सकती है क्या अंतरिम बजट में मिलेगे खुश खबरी क्या चुनाओ से पहले सरकार भरीगी जोली 22 जनवरी के बाद क्या मनीगी एक और दिवाली इस बार वित मंतरी अंतरिम बजट पीश करेंगी वो कह चुकी है कि इससे ज़्यादा उमीद न रगाये जाए लेकिन चुनाओ से पहले अंतरिम बजट के एलान से लोगों को इसमें पूर्न बजट से भी ज़्यादा दिल्चस्पी हो गई है दरसल 2019 के अंतरिम बजट में वित मंतरी प्यूश गोईल ने पांच लाग तक की इंकम वालों को टैक्स से पूरी छूट देने का एलान किया था इसके साथ ही स्टेंडर्ड डिड़क्शन को 40,000 से बढ़ा कर 50,000 और बैंक पोस्ट आफिस के डिपॉजिट पर TDS को 10,000 से बढ़ा कर 40,000 कर दिया था इस भरोसी की वज़ा 2019 के अंतरिम बजट में हुए एलान ही है जिसमें किसानों के लिए सरकार ने PM किसान स्कीम का एलान करके किसानों को हर साल 6,000 रुपे की मदद देने का एलान किया था इसके साथ ही पशुपालन और मचली पालन से जुड़े किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड पर इंटरिस्ट सब्विंशन का भी फायदा मिला था यानि जिस अंतरिम बजट को नई सरकार के आने तक केवल खर्च चलाने के लिए संसद के मंजूरी के लिए पेश किया जाता है वो लोगों को कई तरह की राहत देने का भी काम करता है इस साल पूर्ण बजट को चुनाओं के बाद बनने वाले सरकार पेश करेगी लेकिन इस से पहले वोटरों को फायदा पहुचाने वाले कई एलान करने का मौका भी मौजूदा सरकार नहीं गवाना चाहेगी इस बजट के माध्यम से माध्यमवर्ग और आयकर देने वाले लोगों को विशेश छूट दी जाने की पूरी संभावना है ताकि हम 5 trillion economy का जो लक्षम में 2024 तक पूरा करना है उसे पूरा कर सके लेकिन इसके साथ ही ग्लोबल सुस्ति को ध्यान में रखते हुए सरकार मौजूदा सिक्टर्स की ग्रोध के साथ ही नए सिक्टर्स को बढ़ावा देनी की नीदियों पर भी आगी कदम बढ़ा सकती है ऐसे में renewable energy, artificial intelligence समेथ कई नई खितरों के प्रोधसाहन के लिए एलान किये जा सकते हैं हलाकि चुनावी साल में लोप्रिया एलानों और 5 trillion dollar अर्थवेवस्था के लक्ष को हासिल करने की कश्मकश के बीच सरकार के लिए बीच का रास्ता निकालने की चुनावते भी होगी अदित के राणा आज तक एक छोड़ी से ब्रेक के बाद कुछ और बड़ी खबरों के साथ फॉरन लोटेंगे आप देखते रहे आज तक